गमगीन हुर्दे के साथ, अश्रुपुन नेत्र के साथ, आज पूरा देश इन वीर जवानों को सलाम कर रहा है। हमारे देश के वीर हैं ये, जिने आज हम सब सादर नमन कर रहे हैं। और देश वासियों के इस दुख्म के साथ जुड़ रहे हैं, खुद प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी जो पालम एरपोर्ट पहुँचे हैं, इस वक्त हमारे इन देश के वीर सपूतों को शधानजली अर्पित करने के लिए, देश के लिए एक अपूर नियक शती है ये, ज हमारे देश के प्रथम चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ उनकी इस तरह असाम्यक मृत्य हुई, और प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त पुषपांजली के जरिये इन वीर सपूतों को शधानजली अर्पित करते हुए, प्रधार मंत्री के साथ रक्षा मंत्री राजना सिंग्, और ये शधानजली प्रधान मंत्री के ओर से नहीं बल्कि पूरे देश के ओर से प्रधान मंत्री अपने इन वीर सपूतों को देश के इन बलिदानियों को अर्पित कर रहे हैं, इन शूर वीरों को विनम्र शधानजली दे रहा है देश, प्रधान मंत्री नरेंद चीफ आफ डिफेंस स्टाफ श्रिबिपन रावत और उनकी पतनी सहित सैने अधिकारियों का निधन अत्यांत दुखत और राष्ट्र के लिए अपूर्णियक शती है पुषपांजली अर्पित करते हुए शधांजली अर्पित करते हुए और अब उनकी पतनी मधुलिका रावची को भी पुषप अर्पित करते हुए शधांजली देते हुए और अब ब्रिगेजर एलस लिदर को भी शधाँजली देते हुए पधान मंत्री इस दुरघटा में CDS के साथ अन्य बारा लोग हैं जो शहीद हुए हैं इन में जनरल बिपिन रावत उनके पतनी के अलावा ब्रिगेजर एलस लिदर लेटनीन करनल हरचंदर सिंग, विंकमांडर P.S. जोहान, स्क्वार जिडेटर केस् सिंग, नायक गुर्षेवक सिंग, नायक जितेंद्र कॉमार, लांसनायक विवेक कॉमार, लांसनायक साय तेजा, दास प्रधी, अब हावलदार सत्पाल, इन सभी को पिधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरे देश की ओर से विनम्र श्रधान्चली दे रहे हैं यह शूरवीर हैं, यह वीर सपूत हैं, जिनोंने देशभक्ति का ज़स्बा अपने जीवन में प्रकट किया जिनोंने इस जजबे को जिया और इसी जजबे के लिए कुर्बान हो गए देश के लिए अपनी जान बलिदान कर दी और आज तिरंगे में लिप्टा इनका पार्थिव शरीर देशवासियों के आँखों में अश्रू तो ला रहा है लेकिन साथ ही ये संदेश आत्मसाथ करने का भी अहवान कर रहा है कि देश भक्ती के लिए जियो देश के लिए जियो देश भक्ती के जजबे के साथ जियो और इसी संदेश को आज हम सब के लिए जरूरी है आत्मसाथ करना तभी देश के प्रधान सेवक, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, देशवासियों के ओर से इन सभी को नमन कर रहे हैं, शधान जली अर्पेत कर रहे हैं देश के लिए एक भावुक्षन है जब एक साथ अपने इतने वीरसपूतों को देश ने खोया ऐसे में इनके परिवारचन, इनके परिजनों के साथ उनका दुख साचा करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ये ऐसे क्षर हैं, ये ऐसे पल हैं जब दिल में बहुत एहसास उमरते हैं, बहुत से विचार उभरते हैं लेकिन मौन शब्द बड़े संदेश देते हैं, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त इनी परिजनों के परती देशवासियों की कृतग्यता प्रदर्शित करते हुए देश के लिए इन वीर सबुतों का बलिदान, इन परिवार जन का भी बलिदान बहुत बड़ा है इन्होंने अपने परिवार के जन को खोया, लेकिन इन सब की आँखों में नमी के साथ एक गौरव भी है, एक गर्व का एहसास भी है और इन सब के प्रती आज देश की ओर से कृतग्यता और पित कर रहे हैं, प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी आज एक अफसर जब पुरा देश इन्हें सलाम कर रहा है एक अफसर जब इन वीर बलिदानियों को पुरा देश इनके प्रती कृतग्यता महसूस कर रहा है पुरा देश इनके बलिदान को समझते हुए इनसे देश भक्ति का सबक सीख रहा है परधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी सम्पून देश की ओर्पित की है इनके परिवार जन के प्रतिक्र तग्यता अर्पित की है क्योंकि इनका बलिदान देश के लिए गया है ये देश भकति का जो सबक सबको सिखा रही है आज हमें उसे आत्म साथ करना चाहिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ रक्षा मंत्री राजनात सेंग तीनों सेनाओं के प्रमुक जिन्होंने देशवासियों की ओर से अपने इन शूर वीरों को शधान चली अर्पित की है पालम एरपोर्ट से ये सीधे द्रिश्य आप देख रहे हैं शुधान चली अर्पित कर प्रधान मंत्री प्रस्थान कर रहे हैं पालम एरपोर्ट से